बार एसोसिएशन सलूम्बर के अधिवक्ताओं ने निर्धारित कार्यक्रम व आंदोलन के तहत उपखंड कार्यालय परिसर में उपखंड कार्यालय के सामने धरना प्रदर्शन किया, जिसमें बार एसोसिएशन के सभी अधिवक्ताओं ने सात तारीख को न्यायिक कार्यों का बहिष्कार किया तथा यह संकल्प भी दोहराया कि प्रति माह सात तारीख को जब तक टीएसपी क्षेत्र में या उदयपुर में हाईकोर्ट बेंच की स्थापना नहीं हो जाती या सरकार के द्वारा इसकी घोषणा नहीं कर दी जाती, तब तक बार एसोसिएशन सलूम्बर द्वारा लगातार अनवरत इस आंदोलन गति देने के हर संभव प्रयास करती रहेगी। विभिन्न वक्ताओं ने आंदोलन को लेकर तथा क्षेत्र की जनता को हाईकोर्ट बेंच दी जाए की मांग पर अपने अपने विचार व्यक्त किए। बार एसोसिएशन सलूम्बर की कार्यकारिणी के द्वारा आयोजित धरना देने व उपखंड अधिकारी दिनेश धाकड़ को ज्ञापन देने के पश्चात उपस्थित अधिवक्ता बार अध्यक्ष राकेश पुरबिया ने कहा कि हाईकोर्ट बेंच हमारा अधिकार है। हमारे मेवाड़ में आजादी के पूर्व और उसके बाद भी हाईकोर्ट कार्यरत थी, वही हम मांग रहे हैं, यह कोई नई मांग नहीं है और टीएसपी क्षेत्र की जनता गरीब जनता है, जो जनता जोधपुर जाकर अपने मूल अधिकारों की रक्षा और अपीलीय न्यायालय में कई मामलों में न्याय से वंचित रह रही है, जिसके लिए हमारी टीएसपी क्षेत्र की मांग है, जिसमें हमारा बार एसोसिएशन हमेशा अग्रणी रहकर इस आंदोलन में लगातार कार्यरत रहेगा जब तक हमारी वाजिब मांग को पूरा नहीं कर दिया जाता। सचिव भगवती लाल सुथार ने बताया कि क्षेत्र की जनता के लिए हाईकोर्ट बेंच आवश्यक है, जिसके विभिन्न कारण है। वह सभी आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, भौगोलिक, ऐतिहासिक सभी हमने ज्ञापन में बताए हैं और आवश्यकता पड़ने पर बार एसोसिएशन और संघर्ष समिति की कमेटी मुख्यमंत्री से मिलने जयपुर भी जाएगी। धरने में लक्ष्मीलाल पुरबिया, अब्दुल रऊफ खान, गेबीलाल मेहता, देवीलाल डांगी, सुनील चंचावत, राजकुमार जैन, वित्त सचिव केशव पटेल, बार उपाध्यक्ष मांगीलाल मीणा, संजय मेहता, विजयेश भलवाड़ा, राकेश जैन, प्रभुलाल मीणा, जितेंद्र वैष्णव, सुरेश पुरी, रंजित पुरबिया, राहुल आगाल, नारायण सिंह चुंडावत, प्रकाश चौबीसा, राकेश प्रजापत, नाहर सिंह चुंडावत, राजेंद्र जैन, भगवती मीणा आदि उपस्थित रहे। बार एसोसिएशन ने हर माह सात तारीख को उक्त आंदोलन को चलाए रखने और न्यायिक कार्य का बहिष्कार किए जाने के कार्यक्रम को यथावत रखने का प्रण लिया। साथ ही आगामी सात तारीख को स्थानीय जनप्रतिनिधियों को जुटाकर एक बड़े मंच से सरकार को चेतावनी स्वरूप धरना प्रदर्शन किया जाएगा, जिसमें सलूम्बर क्षेत्र के समस्त ग्राम पंचायतों के सरपंच, जिला परिषद सदस्य, पंचायत समिति सदस्य, वार्ड पंच एवं विभिन्न पार्टियों के कार्यकर्ता, समाज सेवक व उदयपुर जिले के सभी बार एसोसिएशन के अध्यक्ष व हाईकोर्ट संघर्ष समिति के सदस्यों आदि को बुलाकर और विभिन्न माध्यम से इस आंदोलन को गति प्रदान कर सभ्य या उग्र जैसी भी परिस्थिति हो, हर तरीके से लगातार इस आंदोलन को चलाए रखेगी एवं यहाँ की जनता को सस्ता, सुलभ और त्वरित न्याय उपलब्ध होने के लिए हाईकोर्ट बेंच मिलने तक प्रयास और आंदोलन जारी रहेंगे।
उदयपुर ज़िले के सलूम्बर नगर के उचित मूल्य की दुकान में बाईपास प्रक्रिया से गेहूँ गबन मामले में आरोपी राशन डीलर के बाद अब पुलिस ने उपखंड कार्यालय के सहायक प्रशासनिक अधिकारी को गिरफ़्तार किया है। सलूम्बर नगर के राशन डीलर महिपाल जैन के खिलाफ अप्रैल में सलूम्बर थाना पुलिस ने बाईपास प्रक्रिया से गेहूँ गबन का मामला दर्ज किया था, जिसमें आरोपी राशन डीलर महिपाल जैन को पुलिस पहले ही गिरफ़्तार कर न्यायालय में पेश कर चुकी है, जिसे न्यायालय ने जेल भेज दिया था। गौरतलब है कि आरोपी राशन डीलर की हाईकोर्ट से भी अग्रिम जमानत खारिज हो गई थी। प्रकरण में पुलिस अनुसंधान के दौरान पाया गया कि राशन डीलर आरोपी ने उपखंड कार्यालय के सहायक प्रशासनिक अधिकारी एवं उपखंड कार्यालय में राशन प्रभारी फिरोज अली पुत्र लियाकत अली निवासी सलूम्बर के सहयोग से 121 राशन कार्ड का बाईपास तरीके से एक लाख इकतीस हज़ार एक सौ चौहत्तर किलोग्राम गेहूँ ओटीपी लेकर उठा लिया तथा उपखंड कार्यालय में राशन कार्ड धारकों के उपखंड कार्यालय में बिना आवेदन बाईपास प्रक्रिया करके गेहूँ का गबन करने में सहयोग किया था। पुलिस ने आरोपी फिरोज अली को सोमवार को गिरफ़्तार करके उदयपुर न्यायालय में पेश किया, जहाँ न्यायालय के आदेश पर आरोपी को न्यायिक अभिरक्षा में भेज दिया गया।
प्रवर्तन निरीक्षक श्री अशोक कुमार जी ने छह चार इक्कीस को प्रकरण दर्ज करवाया था, जिसमें उन्होंने बताया था कि सलूम्बर स्थित राशन डीलर श्री महिपाल जैन के द्वारा एक सौ इकसठ बाईपास प्रक्रिया से राशन कार्ड का दुरुपयोग करके करीब बासठ हजार छह सौ पच्चीस क्विंटल गेहूँ का गबन किया गया है। उक्त रिपोर्ट के आधार पर हमारे थाने पर प्रकरण दर्ज हुआ था। पुलिस के द्वारा गहनता से अनुसंधान किया गया। अनुसंधान के पश्चात महिपाल जैन के विरुद्ध आरोप प्रमाणित पाए जाने से महिपाल जैन को गिरफ्तार करके न्यायिक अभिरक्षा में भेजा गया था। इस प्रकरण में जब बहुत ही गहराई से अनुसंधान किया गया तो ये पाया गया कि वर्ष 2017 से 2019 के बीच उपखंड अधिकारी कार्यालय से बाईपास प्रक्रिया के राशन कार्ड जारी हुए थे। जब हमारे द्वारा इस संबंध में उपखंड कार्यालय में अनुसंधान किया तो पाया गया कि वहाँ किसी भी प्रकार का कोई आवेदन नहीं था। वहाँ पे जो तत्कालीन लिपिक थे श्री फिरोज अली, उनके द्वारा अपने पद का गलत इस्तेमाल करके राशन डीलर को फायदा पहुँचाने की नीयत से एक सौ इकसठ लोगों के बाईपास राशन कार्ड जारी कर दिए थे। अपराध में संलिप्तता पाई जाने पर फिरोज अली, जो वर्तमान में सहायक प्रशासनिक अधिकारी के पद पर पदस्थापित है, उनको भी गिरफ्तार किया गया। उनसे अनुसंधान किया, तत्पश्चात उनको माननीय न्यायालय के समक्ष पेश किया गया। प्रकरण में अनुसंधान जारी है।
सलूम्बर चतुर्थ पटाधीश आचार्य सुनील सागर जी महाराज के सानिध्य में चल रहे सिद्ध चक्र महामंडल विधान के दौरान तपस्वी सम्राट आचार्य सन्मति सागर महाराज का अवतरण दिवस और आचार्य सुनील सागर जी महाराज का आचार्य पद आरोहण दिवस विविध धार्मिक अनुष्ठानों के साथ मनाया गया। प्रातः आचार्य श्री के सानिध्य में श्री आदिनाथ दिगंबर जैन मंदिर में मुख्य वेदी का शिलान्यास हुआ। मुख्य शिलान्यास रमेश कुमार जयंतीलाल मोहनलाल केलावत ने किया। आचार्य आदि सागर शिला महावीर यश बम्बोरिया परिवार सहित आठ दिशाओं की शिलाओं की स्थापना के साथ नवीन वेदी निर्माण की शिलाएँ स्थापित की गई। इस अवसर पर आचार्य सुनील सागर महाराज ने कहा कि तपस्वी सम्राट आचार्य सन्मति सागर महाराज कठोर तपस्वी संत थे, जिन्होंने अपनी तपस्या जीवन में दस हज़ार उपवास किए। उनका त्याग और अनुशासनमय जीवन सभी के लिए प्रेरणा है। उन्होंने 150 से अधिक जैनेश्वरी दीक्षा देकर भव्य जनों का मोक्ष मार्ग प्रशस्त किया। मुनि शुभम सागर महाराज ने भी प्रवचन किए। समारोह में आचार्य सुनील सागर जी महाराज द्वारा विरचित धार्मिक ग्रंथों का विमोचन हुआ। इस अवसर पर आदि सागर अंकलिकर जागृति मंच की राष्ट्रीय अध्यक्षा प्रेरणा शाह, विशाल कराडिया, काजल गोवाड़िया, शांतिलाल गणावत, रोशन केलावत, गोकलचंद मालवी, मोहनलाल मालवी, लक्ष्मीलाल बम्बोरिया, श्रेणिक भूता, कालूलाल, रोशनलाल भोजावत, मांगीलाल, झमक सोमावत, झमक शिरावत सहित जावत जगत उथरता, गिंगला खरका, उदयपुर, बांसवाड़ा, मुंगाड़ा नरवाली, धरियावत भिंडर सहित कई स्थानों के श्रावक गण मौजूद रहे। प्रवक्ता अनिल सवणकार ने बताया कि समारोह में आचार्य सुनील सागर महाराज ने दो दीक्षार्थी मुंगाणा निवासी ब्रह्मचारिणी सूर्यकांता दीदी और नरवाली निवासी ब्रह्मचारिणी सुगंध दीदी को शुल्लिका दीक्षा प्रदान कर क्रमशः सूरजमती माताजी और सुगंधमती माताजी नवीन नामकरण किया। सलूम्बर थाना में एक महिला ने टेलीफोन के द्वारा सूचना दी कि सलूम्बर में स्थानीय होटल में मेरा पति मेरी पड़ोसन के साथ में सलूम्बर किसी होटल में रुका है, मेरा परिवार उजड़ रहा है, मेरी सहायता की जाए। इस पर थाना अधिकारी हनवंत सिंह सोडा अपनी टीम के द्वारा आसपास के सभी स्थानीय होटल में चेकिंग करने पहुँचे, जिसमें एक युवक और एक युवती होटल में मिले। उन्हें पूछताछ की गई तो पूछताछ में बताया कि हम बालिग हैं, हम अपनी मर्जी से आए हैं। उदयपुर निवासी वीआईपी कॉलोनी लोकेश प्रजापत बताया गया। दोनों को शांति भंग में गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने उपखंड मजिस्ट्रेट के सामने दोनों को पेश किया।
आ, कल हमारे थाने में टेलीफोन से प्रातः चार बजे सूचना मिली थी। एक महिला ने सूचना दी थी कि मेरा पति है जो मेरे पड़ोस में रहने वाली अन्य महिला के साथ सलूम्बर में किसी होटल में रुका हुआ है और मेरा परिवार उस कारण से उजड़ रहा है, मेरी मदद की जाए, जिस पर हमारे पुलिस दल के द्वारा स्थानीय होटलें चेक की गई थी। एक होटल में एक व्यक्ति और एक महिला पाए गए थे।
नाम पे जिनका नाम पता पूछा गया तो जो व्यक्ति था उसका नाम लोकेश प्रजापत था। वो अपने पड़ोस में ही रहने वाली अपनी महिला मित्र के साथ रुका हुआ था। जब दोनों से इस संबंध में बातचीत की गई तो उन्होंने अपनी इच्छा से और दोनों बालिग होकर अपनी मर्जी से यहाँ आए और रुक, रुकना बताया था। चूंकि उनका इस तरह से पुलिस बल के सामने भी उन्होंने शांति भंग करने का प्रयास किया, जिसपे हम दोनों को शांति भंग में गिरफ्तार किया गया था। तत्पश्चात माननीय उपखंड मजिस्ट्रेट साहब के समक्ष प्रस्तुत किया था।
मुख्यालय के समीपवर्ती बनोड़ा ग्राम पंचायत के सिरदिड़ी गाँव से राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय पहुँचने के लिए पक्की सड़क बनाने के लिए उदयपुर सांसद अर्जुन लाल मीणा ने गाँव वासियों की मांग पर सांसद मदद से 20 लाख रुपए की घोषणा की है। जानकारी के अनुसार भबराना मंडल महामंत्री अंबालाल कला, सरपंच प्रतिनिधि दंडिगा राम दर्जनों गांववासियों के साथ नए बाईपास पर सांसद मीणा से भेंट की और विद्यार्थियों के साथ आमजन की समस्या से उन्हें अवगत करवाया। पुरानी लंबित समस्या को ध्यान में रख सांसद ने उनकी निधि से सड़क बनाने की घोषणा की है। इस दौरान प्रदेश प्रतिनिधि प्रमोद सामर, जिला अध्यक्ष भंवर सिंह पवार, उप जिला प्रमुख पुष्कर तेली, तकत सिंह, पूर्व सांसद पाली पुष्कर जैन, नरेंद्र कुमार पटेल, धूलीराम वाकलिया वानजी, केवाराम धनावत, गौतमलाल लोहार एवं समस्त ग्रामवासी मौजूद रहे।